अपने तो आज का मारा सब्जेक है इंगलीश तो आज हम इंगलीश में स्टॉडी करेंगे चैप्टर नमबर टू जो थी हमारी स्टॉरी आई वांड तो वो हमने लास्ट वीडियो में पार्ट वन व्रक बूक का पार्ट वन हमने कम्प्लीट का लिया था आगे की हमने सारी तो पार्ट टू में हम कंटिन्यू करेंगे चैप्टर ट्वैंट जो वहां पे हमें लास्ट ये लाइन्स वाड़ा पिक्चर दिया था और लुक लिसन एंड रिपेट तो ये जो वन से लेके टैंस पूर एक सेंटिंस था वो हमने लर्ण किया था और फिर सामने वाला प्रिस करने के लिए बोला था और ये भी बोला था कि आपको इस पिक्चर के अकोर्डिंग यहां पर जो सेंटिंस दिया है वहां पर पीछे बर्ड्स, काउस, पिपल, ग्रूप, अंस वगेरा लिखा हुआ है तो उसके अकोर्डिंग आपको ये सेंटिंस यहां पर लिखन उसमें आएगा आव फ्लोक आफ बार्ट तो यहां पर में लिखती जाती हूं साथ में फ्लोक आफ बार्ट सेकेंड है तो मंकीज वाल है ओके आफ ट्रूप आफ मंकीज फिर थर्ड है तो फिश है ओके आफ शॉल आफ फिश फिश फोर्थ है तो है हनी बी ओके तो वहाँ पर हम लिखेंगे हनी बी है बीज तो वहाँ पर एगा आफ स्वाम ओफ बीज फिश फिफ्थ है बूक वाला पिक्चर है तो लास्ट में बूक आफ पैल ओफ बूक्स फिर है ग्रैप्स तो आफ बंच ओफ ग्रूप्स और बंच ओफ ग्रैप्स फिर है अंट्स तो उसमें लिखेंगे हम एन आर्मी ओफ ओफ और्म्स तो उसमें लिखेंगे काओट ओफ और बंच पीछ टूप्स Nine तो उसमें आएगा People Crowd of People Crowd Of People Fear Next page पे Page number 13 तो वहाँ पे look lesson and repeat तो वहाँ पे आप उपर देख सकते हो कि pink वाली पूल जो लाइने वहाँ पे आपको option दिया है कि big, small, fat, thin, happy, sad, black, red, white and round तो आपको pictures के according लिखना है कि चलो crow है तो crow का color कैसा होता है तो उसका color है black फिर यहाँ पे जो second वाला picture है तो वो लड़का कैसा है motos है मतलब fat, f-a-t, fat फिर third है picture elephant तो हम उस picture के according यहाँ पे उसके name लिखने है तो वहाँ पे हम लिखेंगे first जो है crow तो उसका आएगा black black b-l-a-c-k black second है जो लड़का उसका जो body है वो है motos है okay तो उसको कहते है fat f-a-t, fat third है elephant तो वो है big तो b-i-g, big fourth है तो fourth जो picture है वो लड़का sad है वो अपना उसका face देखो कैसा है sad तो s-a-d, sad fifth apple है तो apple का color कौन सा है yes, red r-e-d, red six तो जो लड़का है वो smile कर रहा है मतलब वो बहुत है happy है तो happy आएगा h-a-d, double, p-y happy happy fish, seven तो rabbit है तो rabbit का color कौन सा होता है yes, white w-h-i-t, e, white फिर है last eight वाला तो एक button दिया है तो button कैसा है pink color का है but उसका round कैसा है हाँ, bowl है तो उसे कहते है round तो eight में आएगा round r-o-u-n-d, round r-o-u-n-d, round फिर सामने वाले page पे page number 31 तो वहाँ पे हमें दिया है कि one pencil और सामने दिया है three pencils तो यहाँ पे एक वचन और यहाँ पे बहुचन, ओके? तो यहाँ पे one है और यहाँ पे एक से ज्यादा तो एक से ज्यादा होते है तो हम पीछे क्या लगाते है as ओके? तो इसी तरह यहाँ पे हमें count करके लिखना है कि one bowl तो सामने है six balls तो start करते हैं first में है one ball सामने है six balls one apple तो सामने कितने apple है one, two, three, four, five तो five apples third number पे one rose है r o s e rose सामने कितने rose है one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten तो ten roses r o s e s fourth है तो one kite one, k, i, t, e kite सामने कितनी kite है one, two, three, four, five, six, seven seven kites पीछे लगेगा s one kites fifth है तो one bird one bird सामने कितने birds है one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve सामने twelve birds है b, i, r, d, s birds ओके फिर next page पे तो six पे है one house तो यहाँ पे लिखेंगे one house और सामने है तो कितने house है two houses two houses seven पे है tree तो कितने है one tree t, r, double, e बट सामने कितने है one, two, three, four, five तो five trees five trees पीछे s लगेगा फिर eight है one bet one b, a, d, bet और सामने कितने bet है one, two, three, four, five, six, seven, eight nine, ten 11, 12, 13, 14 14 bets है one, four, fourteen bets one, two, three, four, five, six, seven, eight eight, eight heads eight heads okay फिर last है कि one table ten पे आएगा one tables तो यहापको लेटर जो आगे के chapter से अधू रहे थे तो यहापे हम continue कर रहे हैं कि M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z तो यह पेट नमबर आपको 33, 34, 35 आपको खुद से complete करने हैं फिर है पेट नमबर 36 तो वहाँ पर क्या करना है कि आपको एक picture बनाना है कि one number से two number तक आपको joint करना है फिर आप joint करोगे तो यह वाला picture आपका ready हो जाएगा तो आपको क्या करना है कि यह पूरे आपको numbers joint करने के one से two, two से three, three से four यह आप picture joint करने मिल्लब आप जो point आपको जो दिये है one से two आप numbering joint कर लोगे फिर आपको अंदर color fill करना है फिर सामने वाले page, page number 37 तो first आपके दिया है कि look, listen and repeat तो first है light, L, A, D, light फिर M, A, P, map, फिर T, A, G, tab, D, A, M, dam फिर है R, A, M, ram, C, A, N, can, F, A, N, fan, B, A, T, bat, T, A, N, pen C, A, T, cat, B, A, G, bat, T, A, P, top, M, A, N, man, V, A, N, van, और M, A, T, mat, mat, तो यह आपको lead, map, tag, dam, ram, यह वाले जो sound वाले है वो आपको pictures के साथ यहाँ पर words दिये है तो यह आपको note book में two time लिखके learn करना है और साथ में लिखना भी है, okay फिर नीचे आपको दिया है कि write three rhyming words तो head दिया है तो आपको head, lead, bad, sad फिर है fag, तो bag, tag, mat तो उस according आपको यहाँ पर लिखना है तो यहाँ पर लिखते हैं हम कि first है head तो उसका आएगा lead, bad और sad तो first आएगा L, A, D, lead फिर bad फिर sad फिर है आपको पीछे a और d दिया है तो मतलब आप कोई भी words लिखो तो पीछे क्या आना चाहिए ad, जैसे कि first में था h, ad last में है ad, तो हमें लिखा है lad, तो पीछे सब में ad, ad, ad आता है, okay फिर second है f, ag, fact तो last में कौन सा letter आना चाहिए? a और g, तो bag तो वहाँ पे हम लिखेंगे b, ag, bag फिर tag तो tag tag फिर है mug भी लिख सकते है, okay m, u mug में क्या आएगा? u आएगा तो आपको इस according यहाँ पे सारे जो words है वो लिखना है फिर यहाँ पे third है h, a, m hum, तो उसका आपको rum, dum और pum लिखना है run है r, a, n run, to man bon और can फिर है l, a, p, lab तो उसको आपको लिखना है tap step और map फिर है last में s, a, t, set तो उसका आपको लिखना है bat, cat और rat जो last में a, d, a, g, a, m, a, n a, p, a, t जो pink वाले दिये हैं वो letter पीछे आना चाहिए, उस according यहापे आपको words लिखना है okay, तो यहापको कुछ से करना है और अगर आपको नहीं आता है तो यहापे उपर भी आपको दिये हैं कि उनमें से भी आप लिख सकते हो यहापे आगे कि जितने हमने chapter मतलब देखें तो उसमें भी आपको workbook में भी आपको यह words मिल जाएगे कि आपको a, g वाले words चाहिए जो पीछे a और g आता है a और m आता है a, n, a, p, a, t यह वाले words भी आपको इस workbook में मिल जाएगे तो यहाँ पे हमारा chapter complete होता है page number, turn your page, page number 38 तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि इस page पे आपको एक बड़ी सी space दी है यहाँ पे और यहाँ पीछे आपको five sentence, मतलब five line दी है तो यहाँ पे आपको अपने best friend का picture draw करना है अगर आपको draw करना आता है तो draw भी कर सकते हो या फिर यहाँ पे आपको उसका picture चिपकाना है तो आपको अपने best friend का picture चिपकाना है और फिर आपको अपने best friend के बारे में लिखना है कि my best friend name is जो होता है वो फिर कि my best friend is very nice उसके बारे में आपको five या six lines यहाँ पे आपको नीचे लिखनी है, ओके, वो कहाँ पे रहता है, आप क्या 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 मस्ती करते हो, आप अपने friends के बारे में जो चाहते हों आप वहाँ पे लिख सकते हो, ओके, तो यहाँ पे chapter two, I want exercise workbook part two, यहाँ पे हमारा complete होता है, तो next video मे में देखेंगे, chapter three, textbook में, तो यह सारी exercise मतलब workbook हमारी पूरी complete, मतलब chapter two में सारी exercise हमारी complete हो गई है, तो यह सारी exercise आपको workbook में लिखनी है, और साथ में, जो जो आपको hard लगे, कि यहाँ पे rhyming words है, वो वाला, वो आपको notebook में नहीं लिखना है, आपको लिखना क्या है, कि first part में भी मैंने आपको बोला था, कि आपको question one, जो आपको यह option दिये है, तो वो आपको लिखना है, फिर true, false, या फिर blank है, वो आपको लिखना है, फिर आपको rhyming words, वो rhyming words नहीं लिखना है, फिर आपको pictures, यहाँ पे draw करके, favorite animals, draw करके फिर आपको लिखना है, वो not book में नह sentence को, आपको mistake, जो भी गलती की है, वो सुधार के आपको लिखना है, वो भी आपको not book में नहीं लिखना है, फिर यहाँ पे आपको कुछ words दिये थे न, यह वाले, अभी rhyming words, तो यह words आपको लिखना है, मतलब, starting question one, two, three, और second part में से यह वाला look, listen and repeat, तो यहाँ पे जीतने भी words आपको picture के साथ दिये, तो वो भी आपको not book में लिखना है, बाकी की सारी exercise आपको सिफ workbook में लिखना है, तो next video में देखेंगे chapter 3